दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वालाओं की कैसे आप इंस्टाग्राम की पोस्ट बना सकते हैं और अच्छे कासे फॉलोवर ला सकते हैं जैसा कि आप स्क्रेंड के ओपर भी देख सकते हैं ये पेज रेगुलर इस तरह की कंटेंट डालते हैं जो की काफ ज़्यदा पसंद करते हैं और इसी कारण काफी ज़्यदा फॉलोवर इनको मिल जाते हैं तो आप भी अपने पेज के लिए कुछ इस तरह से पोस्ट त्यार कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में अपने पेज को बहुत ज़्यदा ग्रोथ में ला सकते हैं और इसके लाओ आप आप चाहे तो इस तरह की पोस्ट को तयार करके रिल्स भी बना सकते हैं चाहे तो आप सोट्स वीडियो मना के YouTube के ओपर भी अपलोड कर सकते हैं यह चोईस आपकी उपर नियर पर करती है कि आप इन से क्या-क्या करने वाले हैं लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको इस की पोस्ट बना कर दिखाने वाला हूं जो की काफी अच्छी होती है और इस वीडियो को देखने के बाद में आपके लिए ये काम चुटक्यों काम हो जाएगा तो इस तरह की इंस्टाग्राम पोस्ट बनाने के लिए मैं या आप यूज करने वाला हूं पिक्सल लेप अगर आपके पास नहीं तो आप अभी जाएगे ब्लैस्ट और के अंदर और वाहा से इसको डाउनलोड कर दीजिए डाउनलोड करना बिल्कुल फ्री है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पेले हमिसा की तरह अभी तग आपने इस वीडियो को रखाया और उपन कर लिया है एंड उसके बाद में मेरे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा तो मैं सबसे पहले यह तेक्स वाला ओप्शन आये हुआ है उसको यहां पर मैं डिलीट कर दिता हूं एंड उसके बाद में यहां पर थी रूट पर जाओंगा और उसकी बा सबस्क्राइब कर दिया है उसके बाद में आपको जाना होगा कलर वाले उप्शन के उपर जैसा कि मैं यहां पर नीची नीची आप देख पा रहे हो ग्रिलेंट तो यहां पर ग्रिलेंट के उपर चलेंगे एंड प्लेस वाला इकन पर जाएंगे उसके बाद में अपने को एक सेडों त्यार करना होगा तो सेडों कुछ इस तरह से अपने यहां पर लेने वाले तो उसके लिए मैं यहां पर सेकंड वाला ले लेता हूं जैसा कि मैं यहां पर सेकंड वाला ले लिया है और उसके बाद में इनके अंदर वाइट वाला कलर देना होता है तो उसके लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा यहाँ पर क्लिक करने की बाद में अपन चलेंगे कलर वाले उप्शन में तो यहाँ पर में वाइट वाला कलर यहाँ दे देता हूं फटापट तो अपन यहाँ पर सेलेक्ट कर लि जो नीचे वाली लाइन है उसको यहां पर transparent कर लेना है और उसके बाद में okay कर देना है okay करते ही यह कुछ इस तरह से हो जाएगा and यहां पर फिर से okay कर देना है and guys यहां पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह की png वाले फोटो यहां पर तियार हो चुकी है जाएंगे और इस theme को पूरी तरह से यहां पर delete कर देंगे उसके लिए वाइट वाला कर लेता हूं में यहां पर तो यह पूरी तरह से delete हो चुका है delete हो जाने के बाद में आपन त्यार करेंगे अब instagram के लिए post सबसे पहले यहां पर image size select करेंगे तो फिर से और पूर्सेस करना होगी up 3.3 डोट पे जाएंगे यहां पर image size में जाएंगे और यहां पर कर देंगे 1080 तो आपको यहां पर 1080 कर देना है ऐंड यहां पर त्यार सभृ सबपचास तो मैं आपर वह वाली फोटो यहाँ पर लेकर आनी है तो for example मैं यहाँ से कोई फोटो ले लेता हूँ तो मैंने यह वाली फोटो यहाँ पर पिक कर लिए अपनी गैलरी से और मैं इसको size adjustment कर लूँगा जितनी मुझे रखना है उतना यहाँ पर रख लूँगा जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया है इस photo को यहाँ पर रख दिया है उसके बाद में अपन इसके उपर कुछ text लिखने वाले हैं तो मैं text यहाँ पर paste कर दिता हूँ text के लिए जाएंगे text वाले icon पर यहाँ पर प्लस कर देता हूँ यहाँ पर यह आ चुका है उसके बाद में मुझे कुछ text यहाँ पर लिखने होंगे तो मैं फटापट वो दे देता हूँ तो वह वाला text में यहाँ पर paste कर दिया है वह वाला text ठीक है उसके बाद में आपन ok कर देंगे और okay करने की बाद में सबसे पहले text का color यहाँ पर black कर देंगे तो आपको भी अपर इनका text का color जो है ब्लेक करते ना होट में यहाँ पर इनका फ़़ू भी चेहरज कर देता हूँ यहाँ डे नाम की font यहवाला से थोड़ी इनकी जो है साइज थोड़ी बड़ी कर देनी है तो मैं इनकी साइज थोड़ी बड़ी कर देता हूं यहां से ठीक है तो अपने इनकी साइज भी थोड़ी बड़ी कर देते हैं ताकि यह पूरी इमेज के उपर अच्छे से आज सके अब क्या करेंगे गाइस यहा आप लिखावा non-gourmant इसका कदर कुछ अलग कर देना है जैसे कि ये वाला color कर सकते हो फिर यहाँ पर organization का कदर आप कुछ अलग कर सकते हो जैसे कि यहाँ पर मैं red कर देता हूं इसका color तो फिर से मैं यहाँ पर red ले लेता हूं ठीक है तो कुछ इस तरह से आ जाएगा इतना करने के बाद मैं आपकी post यहाँ पर तियार हो जाती है जो कि काफी अच्छी होती है और काफी unique भी होती है अगर आपको इसका font कुछ अलग करना है बदलना है तो आप बदल सकते हो काफी सारे font आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे वैल मुझे डेज नाम का font काफी चाल लगा इसलिए मैं डेज नाम के font को ultra में select करना है और उसके बाद में आपको save कर देना है तो यह post आपकी gallery के अंदर save हो जाएगी अब चाहिए तो आप इस post को real में convert करें या फिर shots video में convert करें या फिर post के YouTube में Instagram के उपर पोस्ट करें तो सब में चले गए और सब में वाइरल होगी मुझे उमीद है कि ये वीडियो आपको पसंद दोस्तों आज की टाइम में YouTube के उपर कब सारे लोग अपने वीडियो की जरीए पैसा कमाना चाहते हैं लेकिन वह कमा नहीं पा रहे हैं आखिर ऐसी तो यह कर रहे हैं कि अपने वीडियो को WhatsApp के जरीए, Telegram के जरीए इन सब Social Media के उपर अपने वीडियो को Share कर रहे है जो कि नहीं करना चाहिए तो तो सकता है एक बार आपकी वीडियो के ऊपर अच्छे का सी यूज आ जाय है, लेकिन वह सब तो आ जाता है, लेकिन उसके पारल नहीं होगा क्योंकि आपका चैनल फिर डेड़ होना स्टार्ट हो जाता है और आप ऐसे डेड़ चैनल के उपर काम करोगे त्यार केसे पैसा कमा पाओ